लोगसवा चुनाओं से पहले हर राज्य में एक खेला होता नजर आ रहा है पहले बिहाद, फिर पश्चिम बंगाल और अब हरियाना में एक बड़ा उलट फेट देखने को मिला जब मनोहलाल खटर ने सियंग बद से इस्तिफा दे दी, यानि के भड़ियाना में बीजेपी और जेजेपी का गड़वंधन तूट गया है जिसके बाद से अगले मुक्मंत्री के नावों की चर्चा जोड़ पकड़तों ही नजर आ रही है साथ इकायस लगा जा रहे हैं कि मुनः लाल के सितिफे के बाद ने सिय खटर का गठन किया जाएगा मुनः लाल के सितिफे के बाद कंगरेस ने दार्टी ब्ल भुड़ दा का बयान सामने आया है अभी पहले पूरा जगना करम जब हो जाएगा उसके बाद इस पे विस्तार से आपनी बात कहीं है लेकिन जो हरियाना में जो सब हो रहा है वो हरियाना के जन भावना के दबाव में हो और हरियाना की जन भावना परिवर्तन का बना लिया है हरवर्क इस सरकार से ये नराज है inst olho धर लियाना में पटाव कई है कि अब यह हो रहा है पूरा एक पर साथ हतना करम हो जाए तब विस्तार कर उसे हम सुर्ण आपको बता दे कि मनुहरलाल के इस्तिफे के बाद दिपेंद हुड़ा ने सोशल मेडिया एक्स पर लिखते हुए कहा है कि आज के घटना करम पर मैंने तीन महीने पहले सिर्सा मेरी एक्षन दे दिया थे मैंने प्रदेश वासियों को बता दिया था कि बीजेपी जेजेपी में समझाता तोरने का अधोशित समझाता हो गया है और इस बार बीजेपी के इशारे पर जेजेपी और आई एन एलडी वाले कॉंगरेस के वोट में सेंध मार दे अलग से फिर आएंगे नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फालो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए